नमस्कार मैं Dr. Vipnin Van Sal, वास्तू कंसिल्टेंट आज फिर अपनी इस सेरीज में Plot Chain से लेकर Plot Shuddhi तक, Plot Shuddhi से लेकर गरह और गरह निर्मान तक और गरह इनिर्मान से लेकर गरह प्रविश्ट तक अपनी इस सेरीज में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ वास्तु शास्तर के अनुसार घर के अंदर ग्राइंड रूम कहां बनाना चाहिए मैं हमेशे ही आप लोगों को वास्तु शास्तर के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूं मेरे को वास्तु विजिट करते हुए 24 साल हो गए है और जो मेरा अपना 24 सालों का अनुभव है वो अनुभव मैं आपको अपनी वीडियो के मद्यम से देता रहता हूं वास्तु शास्तर के अनुसार घर के अंदर ग्राइंड रूम किस दिशा में बनाना चाहिए ग्राइंड रूम का मितलब है कि गैस्ट का आना और वहाँ पर बैठना चाहिपानी पीना और चले जाना वास्तु शास्तर के अनुसार सबसे अच्छी दिशा कौन सी रहती हैं नौर्थ वेस्ट जूम यानी वाइवैकों वाइवैकोंने को हावा का कौना भी कहा गया है और यहां पर आप मेहमानों के लिए कमरा भी दोनों चीज़े यहां पर आपकी आस्कती है रैंगरेंगरों बनाने चाहें तो गेस्ट नॉर्थक्रण दिशा में एक तो जोन बनती है हमारी नॉर्थ वेस्ट की सेकंग जो डिरेक्शन बनती है किसके लिए ग्रैंड रूम के लिए वो बनती है हमारी नॉर्थ की थर्ड में जो आप्शन बनती है वो हमारी इस्ट की बनती है जाएब घर का south facing है तो हर आदमी यह चाहता कि गेस्ट बाहर के बार आए और जाए तो ऐसे में हमेशा धियान रखना चाहिए जो आपका south west zone बनता है इस zone में आपका dream room नहीं होना चाहिए ग्रेंग रूम आप साउथ में बना सकती है एक टाइम को आप साउथ हिस्ट में भी बना सकती है लेकिन मैं आपको कहूँगा कि साउथ हिस्ट में हमीशा ही किचन बनानी चाहिए कई बार ओप्षेन ऐसी होती है कि साउथ हिस्ट में किचन नहीं बन सकती साउथ हिस्ट में ग कीचन को बनाएं ग्रैंड रूम को आप अपना साव जोन में यानि दक्षिन दिशा में बनाएं यह दिशाइं ग्रैंड रूम के लिए अच्छी मानी जाती है अब कहीं भर क्या होता है कि स्पेस बहुत कम होता है प्लॉट के साइज छोटे होते हैं उसके हिसाब से सारी होने के कारण चारो तरफ तो अपना रूम बना लिया जाते हैं बीच के भाग में जो लॉबी बनती है जो लेविंग एरिया बनता है उसी के अंदर सिटिंग जोन बना लिया जाती है यहां से अपने घर की एंट्री होती है वहीं पर उसी जोन में ड्रैंड रूम बना लिय ताकि घर के अंदर जो सौफेर रखे हैं जो सामान रखा है वो खरआप ना हो उनके ओपर धुल मिट्टी ना आए बच्चे ट्रैंग रूम में जाकर ना खेलें तो ऐसे में मैं आपको कहना चाहूंगा कि आपने नौर्थिष्ट के रूम को पैक कर देते हैं तो वास्तु शास्तर के अनुसर यहां पर वास्तु दोश बन जाता है क्योंकि नौर्थिष् इस्ट में ट्रैंग रूम नहीं बनाना चाहिए यदि आप अपने यहां पर नौर्थिष्ट में ट्रैंग रूम बनाते तो खिड़के और दर्वाजे हर आलत में खुलने ही चाहिए तो आज मैंने आपको अपनी इस वीडियो के माद्व से ट्रैंग रूम के बारे में बत करने जा रहे हैं तो वास्तु शास्तर के अनुसार आप अपने घर के अंदर रेनुवेशन भी कर सकते हैं अपने घर को नया वास्तु शास्तर के अनुरूप भी बना सकते हैं क्योंकि घर सिर्फ इंट पत्थर से नहीं बनता वास्तु शास्तर के अनुसार हर घर के अंदर पंच तत्वों को उनका अपना सहिस्थान देना चाहिए खाली इंट पत्थर से घर को नहीं बनाने चाहिए उसमें पंच तत्वों को उनका अपना सहिस्थान जरूर देना चाहिए ताकि घर के अंदर हमेशे ही खुशाली आए क्योंकि जड़े मजबूत होंगी तब ही पेड़ पर फल अच्छा आएगा जड़े कैसे मजबूत होंगी वास्तु शास्तर के अनुसार पंच तत्वों को उनका अपना सहिस्थान दिया जाए तब ही वो जड़े उस घर की निम मजबूत होगी उस घर के अंदर हमेशे ही खुशाली आएगी मान समान मिलेगा धन दोलत आएगी परिवार में बढ़ोतरी होगी आप अपनी किसी भी साइट के परती हमसे ओनलाइन सला लेना चाते हैं तो आप हमसे ओनलाइन सला भी ले सकते हैं और आप अपने किसी भी साइट का हमारे यहां से मैप बनवाना चाहते हैं, तो वास्तु शासर के इनमसार मैप भी बनवा सकते हैं, और आप अपने किसी भी साइट के लिए हमें इनवाइट करना चाहते हैं, तो आप हमें भी इनवाइट कर सकते हैं, मेरे दोरा इस वीडियो में दीगी जानकर या आपको अच्छे लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा और अगले प्रोगाम में फिर एक और नए विशे पर चर्चा करेंगे तब तक के लिए नमस्कार